बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Calculus 3, उसका लेक्चर हमारे पास 23 है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood Ap Mathematics है। यहाँ पे FSc, BS, BSc, MSc mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम डिस्कस करेंगे वेरी वेरी Important lecture हमारे पास है मल्टीपल इंटीग्रल। उसका जो फर्स्ट लेक्चर हमारे पास है वो है DoubleIntegral. हमारे पास थ्योरम है जिसका नाम है फिबिनी Fubini's Theorem. यहाँ पे देखें हमारे पास दो वेरिएबल एग्जिस्ट करेंगे क्योंकि हम DoubleIntegral की बात करें, f of x y d x d y. यहाँ जो काबिल गौर बात है, इसका मतलब हम पहले इसको इंटीग्रेट इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, बाद में इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई। देखें अगर आपको लिमिट दी गई हो, for example a to b, c to d, अगर आपके पास लिमिट्स गिवन है वो आपके पास कहलाता है डेफिनेट इंटीग्रल। डेफिनेट इंटीग्रल का मतलब है जो इसका आंसर आएगा वो कोई कांस्टेंट नंबर आएगा। तो इसका मतलब है पहले हम इसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। ये जो लिमिट दी गई होंगी, फॉर एग्जांपल मैं इसको लेता हूँ सी टू डी, ये जो लिमिट है ये सी टू डी, ये किसकी लिमिट्स होंगी, एक्स की। जो बाद वाली लिमिट है वो किसकी लिमिट होंगी, वाई की। इसका मतलब अगर मैं इसको लिमिट को बोलूँ ए टू बी, इसका मतलब जो वाई की वैल्यू है वो हमारे पास है ए टू बी। अगर आप इसको चेंज करना चाहें, क्योंकि दोनों लिमिट्स कांस्टेंट हैं, जब दोनों लिमिट्स कांस्टेंट हों ए टू बी या आपके पास इसको देखें आप लिख सकते हैं c to d, f of x y d y d x. जब बेटा मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि जब आपके पास देखें ए टू बी भी कांस्टेंट लिमिट है, सी टू डी भी कांस्टेंट लिमिट है। फॉर एग्जांपल 0 टू 2, 0 टू या 2 से स्क्वायर रूट 3, देखें ये लिमिट्स जो हमारे पास क्या हैं, कांस्टेंट्स हैं। अगर आपके पास लिमिट कांस्टेंट्स हों तो बेटा आप इंटीग्रल जो इंटीग्रेट है डी एक्स डी वाई को आप चेंज कर सकते हैं डी वाई डी एक्स में। अगर वेरिएबल एक जो आपके पास लिमिट्स हैं, एक लिमिट कांस्टेंट है और दूसरी लिमिट वेरिएबल की शक्ल में है, तो फिर बेटा आप इनको चेंज नहीं कर सकते। देखें हमारे पास एक्सरसाइज है 15.1 हम डिस्कस कर रहे हैं थॉमस फिनी से। हमारे जो सिलेबस में वो क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। Evaluate zero to one, zero to one y over one plus x y d x d y. इसका मतलब है कि पहले हम इसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, बाद में इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई। देखें जब आप पहले करेंगे integrate with respect to x, जो पहली लिमिट्स होगी वो एक्स की होगी। इसका मतलब जो एक्स की वैल्यू है वो ज़ीरो से वन, जो वाई की लिमिट है वो भी क्या है ज़ीरो से वन। देखें आप दोनों लिमिट्स कांस्टेंट हैं तो आप इनको आगे पीछे कर सकते हैं, यानी डी एक्स डी वाई की जगह पे डी एक्स डी वाई की जगह पे हम लिख सकते हैं डी वाई डी एक्स। ये उसी वक्त हम जस्ट चेंज कर सकते हैं जब दोनों लिमिट्स क्या हों, कांस्टेंट हों। तो देखें हम इसको पहले इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो देखें इंटीग्रेट करें, अगर आप देखें नीचे वाला जो हमारे पास फंक्शन है, अगर मैं इसका डेरिवेटिव लूँ with respect to x, one plus x y, देखें वन का डेरिवेटिव ज़ीरो, एक्स का डेरिवेटिव वन, तो क्या बच गया वाई। देखें जब भी एक से ज़्यादा वेरिएबल हो तो डेरिवेटिव हमेशा लेते हैं पार्शल। तो हमारे पास क्या आ गया वाई। अगर आप देखें नीचे फंक्शन ऊपर उसका डेरिवेटिव, आपने रूल पढ़ा हुआ था कि अगर नीचे फंक्शन है ऊपर उसी फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करे तो बेटा फंक्शन का क्या यानी डिनोमिनेटर का क्या आ जाता है नेचुरल लॉग। तो देखें ये हमारे पास फंक्शन है, ये उसका क्या है डेरिवेटिव। जब देखें मैंने इसका डेरिवेटिव लिया तो आंसर क्या था वाई। तो इस फंक्शन का क्या हो जाएगा नेचुरल लॉग। लिमिट क्या है ज़ीरो टू वन। अब आप देखें ये किसकी लिमिट्स हैं एक्स की। एक्स की एक वैल्यू वन है, एक्स की दूसरी वैल्यू क्या है ज़ीरो। पहले आप अपर लिमिट पुट करते हैं, एक्स की जगह पे वन पुट कर दें, यहाँ पुट करें एक्स की जगह पे वन, तो क्या आ गया वन प्लस लॉग माइनस। कैसे पुट करते हैं अगर आपको पता है a to b f of x d x, पहले upper limit minus lower limit. अब लोअर लिमिट क्या है ज़ीरो, एक्स की जगह पे क्या पुट कर दें ज़ीरो, तो क्या बच गया लॉग ऑफ वन। आपने पढ़ा हुआ है कि लॉग ऑफ वन क्या होता है ज़ीरो, तो हमारे पास आ गया natural log of one plus y. यहाँ पे भी आपके पास नेचुरल लॉग में फंक्शन हो और एक ही फंक्शन हो, साथ आप क्या ले लिया करें वन। ये देखो मैंने वन ले लिया। इसको करेंगे integration by parts, log first function और ये सेकंड फंक्शन। देखिए first function as it, integration of second. देखिए जब आप वन की इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई तो क्या आ जाएगा वाई माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव। तो देखें जब आप लेंगे अपना डेरिवेटिव लेंगे partial sorry natural log of one plus y का, तो क्या आ जाएगा one over one plus y.
तो वन की इंटीग्रेशन y। अब आप क्या करें, इनको डिवाइड करें, आप वन को प्लस भी कर लें माइनस को भी कर लें, इसका बड़ा अलग कर लें वन आ जाएगा, और इसका बड़ा अलग कर लें one over one plus y. देखिए अपर लिमिट पुट करें, y की जगह पे वन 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 क्या आ गया लॉग ऑफ टू, y की जगह पे जीरो, तो सारा टर्म क्या होगी जीरो। तो आप आप देखें ये सारी टर्म क्या बन जाएगी जीरो, तो हमारे पास क्या बच गया लॉग ऑफ टू। तो नेक्स्ट आप क्या करेंगे, लॉग ऑफ टू मैंने डिवाइड कर दिया वन की इंटीग्रेशन y, क्योंकि हम कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। देखें जब आप विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे तो वन की इंटीग्रेशन एक्स, जब आप विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो वन की इंटीग्रेशन वाई। तो आप देखें upper limit minus lower limit, upper limit one, one plus one two, lower limit zero, तो क्या बच गया वन। तो आपने पढ़ा हुआ है कि लॉग ऑफ वन क्या होता है zero, minus one log of two log of one zero. तो देखें log of two log of two two log of two minus one. Next हमारे पास है क्वेश्चन नंबर टेन, वही हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सरसाइज 15.1। तो देखें हम पहले हमारे पास जो पहले हम इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई और बाद में करेंगे हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स। देखें जो पहले लिखा होगा इंटीग्रल, इसका मतलब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, फिर करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। जब आप पहले विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो पहली लिमिट क्या होती है वाई की, इसका मतलब जो जीरो से टू तक है ये वाई की लिमिट है और जीरो से वन हमारे पास एक्स की लिमिट है। तो करें आप इसको विद रिस्पेक्ट टू पहले वाई, देखें एक्स एक्स क्या हो जाएगा कांस्टेंट, अलग कर लिया, करें वाई को इंटीग्रेट। जब आप वाई को इंटीग्रेट करेंगे y two over two, upper limit minus lower limit, put करें अपर लिमिट टू का स्क्वायर फोर ओवर टू, वाई की वैल्यू लोअर लिमिट जीरो, तो कैंसिल करें क्या आ गया टू में को मैं बाहर लिख लिया। अब हम करेंगे इसको इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स, ये फर्स्ट फंक्शन और ये second function. First function as it integration of second, क्योंकि ई की पावर एक्स की इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स, और जो एक्स का डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है वन। इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स क्या आपने पढ़ा हुआ है u into v x. Integration by parts क्या होता है, अगर ये फर्स्ट फंक्शन है और ये सेकंड, तो देखें first function as it integration of second whole integral first का डेरिवेटिव, यहाँ सेकंड यहाँ पे भी सेकंड की इंटीग्रेशन, जो आंसर आएगा उसकी फिर इंटीग्रेशन। देखें first function as it second की integration limit zero to one, first का डेरिवेटिव एक्स का डेरिवेटिव वन, सेकंड की इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स। तो पुट करें अपर लिमिट एक्स जगह पे वन वन, अब एक्स जगह पे जीरो, ई की पावर एक्स की इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स, पहले अपर लिमिट वन की जगह पे देखिए जब वन एक्स ये किसकी वैल्यू एक्स की, ई की पावर वन, फिर लोअर लिमिट पुट करेंगे ई की पावर जीरो, तो आपने पढ़ा हुआ ई की पावर जीरो क्या होता है वन। तो देखिए मल्टीप्लाई करें two e minus two e, e की पावर जीरो क्या हो गया वन, तो negative negative positive two, negative positive cancel, तो आंसर हमारे पास क्या आ गया टू। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 15 है, रीजन हमें आर दिया गया है, x y cos of y d y. देखिए बेटा डी वाई डी ए का मतलब होता है डी एक्स डी वाई लिख लें या डी वाई डी एक्स लिख लें, ये आपकी मर्जी, अपनी मर्जी होती है। अगर आप पहले डी वाई लिखेंगे तो पहली लिमिट किसकी होगी, वाई की। देखिए वाई की लिमिट क्या है, जीरो से पाई। पहली को बेटा ए बोलते हैं, ए जीरो, दूसरी लिमिट को बी, बी की वैल्यू क्या है, पाई, जीरो टू पाई। अब दूसरी वैल्यू किसकी होगी, बाद वाली एक्स की, एक्स की लिमिट क्या है, माइनस वन से वन। अगर आप लिखते हैं डी वाई डी एक्स, पहले डी एक्स आता तो पहले आपने डी एक्स की लिमिट लिखनी थी। तो अब आप देखें हम करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स, ये फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन। देखिए first function as it, integration of second, cos की इंटीग्रेशन हमारे पास क्या होती है, sine y, limit zero to pi minus first का डेरिवेटिव, क्योंकि जब आप लोगे विद रिस्पेक्ट टू वाई तो वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, वन, तो सेकंड की इंटीग्रेशन। अब देखें हमारे पास आ गया साइन, साइन की इंटीग्रेशन होती है माइनस कॉस वाई, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस जीरो टू पाई। अब पुट करें अपर लिमिट, आपको पता है कि साइन पाई क्या होता है, जीरो, और साइन जीरो भी क्या होता है, जीरो। जब आप पुट करेंगे अपर लिमिट फिर भी आंसर जीरो, लोअर लिमिट फिर भी आंसर जीरो। कॉस, तो आपको पता है कॉस पाई की value minus one, cos zero की वैल्यू पॉजिटिव वन, तो पुट करें upper limit minus lower limit, cos pi minus one, cos zero plus one, ये माइनस सात ये वाला आ गया, तो क्या आ गया माइनस टू। अब माइनस वन से टू, साथ क्या आ गया ये वाला एक्स। आप करें एक्स को इंटीग्रेट, क्या आएगा x two over two, two से two cancel, upper limit minus lower limit, तो वन माइनस वन क्या हो गया जीरो। क्वेश्चन नंबर हमारे पास एटीन है, हमें इंटीग्रल गिवन है एक्स वाई ई की power x y d a. तो मैंने पहले भी बोला था कि डी ए का मतलब डी एक्स डी वाई लिख लें या डी वाई डी एक्स। अब आप देखें पहले आपने डी वाई लिखा है तो ये पहली लिमिट किसकी होगी, वाई की। वाई की लिमिट क्या है जीरो टू वन, बाद में आपने डी एक्स लिखा तो इधर बाद वाली लिमिट क्या होगी एक्स की, जीरो टू टू। तो इंटीग्रेट करें, यहाँ ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे रिजल्ट है, आपने पढ़ा था कि अगर आपके पास ई की पावर एक्स स्क्वायर है तो देखिए पावर क्या है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है टू एक्स। अगर इसकी पावर का डेरिवेटिव साथ हो तो आंसर आता है ई की पावर एक्स स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे ई की पावर एक्स वाई स्क्वायर, हमने इसका डेरिवेटिव लेना विद रिस्पेक्ट टू वाई, क्योंकि पहले हमने कहना वाई ले लें पार्शियल वाई, आपने पता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन पहले एज it, फिर पावर का derivative with respect to y. Power क्या है, एक्स वाई स्क्वायर, तो वाई देखो मैं ले रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो वाई का डेरिवेटिव वाई स्क्वायर का टू वाई, तो ये आ गया टू एक्स वाई ई की पावर एक्स वाई स्क्वायर। तो नोट कर लें ये फंक्शन साथ उसका क्या है डेरिवेटिव, लेकिन कमी किसकी है, टू की। मैंने टू से मल्टीप्लाई भी कर दिया, टू से डिवाइड भी कर दिया, देखिए मुकम्मल हो गया। जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा टू से डिवाइड, ये फंक्शन और ये उसका डेरिवेटिव, तो ई की पावर एक्स स्क्वायर वाई साथ आ जाएगा। देखिए जैसे मैंने आपको बताया था, तो हमारे पास आ गया। अब क्या करेंगे, लिमिट ज़ीरो टू वन, पहले हम ये देखें ये वैल्यू किसकी है, वाई की है, ये ख्याल करना आपने, वाई की एक लिमिट वन है, वाई की एक वैल्यू क्या है ज़ीरो। पुट करें वाई की जगह पे वन, तो वन का स्क्वायर वन, तो क्या आ गया एक्स। फिर आप पुट करें लोअर लिमिट ज़ीरो, ई की पावर एक्स माइनस ज़ीरो, ई की पावर ज़ीरो क्या होता है वन। आप आगे देखें ई की पावर ज़ीरो क्या आ जाएगा वन, ई की पावर एक्स की इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स, लिमिट ज़ीरो से टू, वन की इंटीग्रेशन एक्स लिमिट ज़ीरो से two, upper limit minus lower limit, upper limit x value two minus x की वैल्यू ज़ीरो, तो ई की पावर ज़ीरो आपके पास क्या आ जाएगा वन, तो माइनस वन माइनस टू, तो क्या आ गया हमारे पास e square minus three into one by two. Next हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। हमारे पास रीजन गिवन है y over x square plus y square plus one d a. तो देखें डी ए को आप डी एक्स डी वाई लिख लें या d y over d x. जब आपने पहले डी एक्स लिखा तो पहली लिमिट किसकी होगी, एक्स की। एक्स की लिमिट क्या है ज़ीरो से वन, दूसरी लिमिट क्या होगी वाई की, ज़ीरो से वन। आप थोड़ा सा इसकी इंटीग्रेशन को आप देखें, हम लिखते हैं zero to one zero to one, y over ये एक्स के एक्स के वाई स्क्वायर मैं लिख सकता हूँ एक्स वाई का square plus one d x d y. आपने पढ़ा था derivative of tangent inverse x one over one plus x square. अगर मैं इसको लिखूंगा इंटीग्रेशन में one over one plus x square d x, तो क्या आ जाएगा टेंजेंट इनवर्स एक्स। तो यहाँ पे देखें हमारे पास zero to one y constant है, zero to one one over x y का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर डी एक्स। देखें अगर आपके पास ऐसे हो टेंजेंट ए एक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर डी एक्स, तो देखें ये कांस्टेंट हमारे पास बाहर आ जाएगा। देखें ये हमारे पास वन ओवर ए कांस्टेंट बाहर tangent inverse x over one. तो देखें यहाँ पे हमारे पास x square y zero to one y into, यहाँ देखें हमारे पास वाई क्या है constant, one over y टेंजेंट इनवर्स ये किसका काम कर रहा है, x over x y over a क्या है वन। तो हमारे पास y से y cancel, zero to one, tangent inverse x y limit zero to one d y. तो देखिए हमारे पास tan inverse x y limit zero to one, तो देखिए ये किसकी लिमिट है, x की। x की एक वैल्यू जीरो है, दूसरी x की वैल्यू क्या है वन। तो x की वैल्यू आप पहले वन पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा y, फिर आप पुट करेंगे x की वैल्यू जीरो तो टेन इनवर्स जीरो। आपने पढ़ा हुआ है कि टेन इनवर्स जीरो क्या होता है हमारे पास जीरो। तो आगे हम करेंगे integration by parts, first function second function, first function as it integration of second. जब वन की इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई तो आंसर क्या आ जाएगा y, limit zero to one minus first का derivative one over one plus y, second की इंटीग्रेशन पुट करें अपर लिमिट, जहाँ वाई है वाई की वैल्यू वन पुट कर दें, उसके बाद आप वाई की वाई की वैल्यू को आप ज़ीरो पुट कर दें। आप आप देखें यहाँ से मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से डिवाइड कर दिया, देखें ये इसका फंक्शन और ये उसका क्या है डेरिवेटिव। जब आप लेते हैं derivative respect to y, one plus y square तो क्या आएगा वाई। तो आप देखें टेंजेंट इनवर्स वन आपके पास वैल्यू होती है पाई बाई फोर, दे नीचे फंक्शन ऊपर उसका डेरिवेटिव, तो क्या आ गया natural log of one plus y square. Put करेंगे अपर लिमिट, वाई की वैल्यू एक वाई की वैल्यू आपके वन है, दूसरी वाई की वैल्यू आपके पास जीरो, वाई की वैल्यू वन पुट करें लॉग ऑफ टू, फिर आप वाई की वैल्यू जीरो पुट करें लॉग ऑफ वन, तो आपने पढ़ा हुआ है कि लॉग ऑफ वन क्या होता है जीरो, तो pi by four minus one by two natural log of two. ये हमारे पास वेरी वेरी Important lecture था। अगर इसमें कोई इशू हो तो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं।